Assalamualaikum student, student आज जो हमारा topic है physics class 9 unit 7 से वो density of object है इससे पहले जो हमने topic पढ़ा था वो अर्शिमेदस principle था अर्शिमेदस principle ने हमें ये बताया कि कोई भी object जो है वो water पे कैसे displaced होता है या वो water पे कैसे float करता है उसको हमने कुछ explain किया था और उसकी explanation देखी थी और derivation भी देखे थी आज जो हमारा topic है वो हमें complete view देगा अर्शिमेदस principle की हमारी daily life में जिसमें एक तो हम ये topic discuss करेंगे कि हम अर्शिमेदस principle के concept से density of object कैसे निकाल सकते है क्योंकि कोई भी body है तो water में displaced होगी जब वो displace होगी या तो वो partially displace हो जाएगी या वो fully displace हो जाएगी जो partially displacement है वो तो float कर जाती है और जो fully है वो sink कर जाती है वो भी हम concept देख लेंगे लेकिन सबसे पहले हम देख लेते हैं कि densities को कैसे represent करते हैं या अर्शमिदस ने जो density का concept दिया वो ratio की form में कैसे है तो इसके लिए हम यह करते हैं कि हम density of object निकालने के लिए मैंने एक diagrammatical potion बनाए है क्योंकि आप जानते हैं कि अगर एक मैंने thread ली और एक object लिया तो outside उसका weight over होगा जबकि जब मैं water में उसको displace करूँगा तो उस वाट उसकी weight की जो quantity है वो ओर होगी वो water में displace हो जाएगी और उसका weight है वो change हो जाएगा ये weight हम mass spring system हमारे पास होता है spring उसके जरीए हम measure करते हैं लेकिं just हम यहां पर view ले रहे हैं कि वो हमारे पास ratio कैसे बनेगी क्योंकि ये numerical में और example में use होगा formula तो सबसे पहले for example suppose करते हैं एक object है उसके साथ ये thread लगी हुई है तो outside जो उसका weight है मैंने उसको w1 क्या दिया है जबके जब मैं water में उसे displace करूंगा तो उस वाद मैंने उसके weight को w2 का है क्योंकि उस वाद उसका weight काम हो जाएगा water के अंदर जबके उस वाद water का weight क्या होगा w, जो कि किसके equal होगा w1 minus w2 क्यों w1 minus w2 क्यों क्योंकि water इन दोनों का difference है वहाँ पर इन दोनों के difference comparison को represent कर रहा है कि वो body surface पर float करेगी या sink कर जाएगी तो अवराल जब हम इसको comparison करते हैं तो अर्शमिदस के principle के मताबिक जो इसकी ratio होती है वो यह होती है कि यह d जो होता है, यह density of object होता है small p जो है density of water होता है इसके पर में मैं पहले भी बता चुक्छा हूँ आपको तो यह जो density of object equal होती है w1 जो के weight of object था outside water के अलावा divided by w, w क्या था weight of water जो के w1 minus w2 के equal था multiply by density of water तो अब हम w के जगा उसकी value put करते हैं w1 minus w2 तो यह जो formula हमारे पास आया है यह हम numericals में भी use करेंगे यह formula हमें बता रहा है concept of Archimedes principle about density of object और यह आपके क्या चीज़ बता रहा है ratio between density of object and water तो इस चीज़ को हम अपने next topic में represent करते हैं जो कि यह formula है उमीद है आपको समझा गया होगा इसको हम represent करते हैं principle of floatation से बड़ा important topic है बटा principle of floatation का क्योंकि इसके मताबिक हम जो है ना हमारे ships जो है बोर्ड जो है जितने भी पहरी जहाज है वो water surface पे float करते हैं और यह सारा अर्शिमेदिस का concept है अर्शिमेदिस के concept को हम समय